नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News. मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह और आर्या ग्रुप की तरफ से आप सभी दर्शकों को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। रुक करते हैं बॉलीवुड की कुछ बड़ी खबरों की ओर। तो बता दें कि देश भर में आज रक्षाबंधन का त्योहार मनाया जा रहा है। भाई बहन के इस खूबसूरत रिश्ते के दिन आम जनता से लेकर बॉलीवुड सेलिब्रिटीज तक धूमधाम से ये त्योहार मनाया जा रहा है। इसी बीच रिद्धिमा कपूर साहनी ने भी अपने लविंग ब्रदर रणबीर कपूर के साथ एक फोटो शेयर की। साथ ही उन्होंने कहा, कैमरा का पोज देते हुए वो दोनों साथ में नजर आए हैं। रणबीर कपूर संग खूबसूरत फोटो शेयर करते हुए रिद्धिमा ने अपने भाई के लिए एक खास मैसेज भी लिखा है। रिद्धिमा ने अपने पोस्ट में लिखा कि बेस्ट को राखी की शुभकामनाएं, तुमसे मैं बहुत प्यार करती हूँ। और सबके प्यारे भाईजान और बॉलीवुड के सुपरस्टार सलमान खान इन दिनों कटरीना कैफ के साथ रूस में Tiger 3 की शूटिंग कर रहे हैं। सलमान और कटरीना पिछले हफ्ते ही Tiger 3 की शूटिंग के लिए रूस पहुंचे थे और अब शूटिंग के सेट से सलमान खान की कुछ लेटेस्ट फोटोज इंटरनेट पर जमकर वायरल हो रही हैं। Tiger 3 के सेट से वायरल हुई सलमान की तस्वीरों में उनका ये लुक काफी अलग नजर आ रहा है। सलमान की तस्वीरों को देखकर कहा जा सकता है कि ये उनके फिल्मी करियर का अब तक का सबसे ड्रामेटिक लुक हो सकता है। इसी बीच आपको बताएं कि इस तस्वीरों में सलमान को पहचानना काफी मुश्किल है। फोटोज में आप देख सकेंगे कि किस तरीके से सलमान खान ने एक ब्राउन कलर के लंबे बाल रखे हैं। साथ ही सलमान की मूछें और दाढ़ी भी बालों की तरह ही ब्राउन रंग की हैं और काफी लंबी हैं। सलमान की ये तस्वीरें उनके फैन पेज पर तेजी के साथ वायरल हो रही हैं। साथ ही सलमान को इस लुक में देखकर काफी लोग चौंक भी रहे हैं, क्योंकि इस गेटअप में शायद पहले सलमान किसी भी फिल्म में कभी दिखाई नहीं दिए। बॉलीवुड अभिनेत्रियों को वो अक्सर अपनी बॉडी फ्लॉन्ट करते हुए और बिकनी बॉडी फ्लॉन्ट करते हुए देखा जाता है और वो सुर्खियां भी बटोरती हैं। और इस बार बिकनी बॉडी फ्लॉन्ट कर रही हैं नेहा शर्मा। एक्ट्रेस नेहा शर्मा अपने लेटेस्ट वीडियो को लेकर काफी चर्चा में है। उन्होंने एक ब्लैक कटआउट बिकनी में अपनी फोटो शूट का वीडियो शेयर किया है, जिसमें नेहा का ग्लैमरस लुक नजर आ रहा है। नेहा ने इंस्टाग्राम पर अपना ये पोस्ट साझा किया तो वहीं एक वीडियो में नेहा ने आफ्टर शूट की फोटोज को एडिट करते हुए भी शेयर किया, जिसमें एक्ट्रेस बर्गर खाते हुए और मुंह छुपाते हुए नजर आ रही हैं। उनके इस पोस्ट को अब तक 4 लाख से भी ज्यादा लोगों ने लाइक किया है। साथ ही बता दें कि एक यूजर ने लिखा, बहुत गॉर्जियस लग रही हो। एक एक ने लिखा है कि क्वीन लग रही हो, तो वहीं अन्य लोगों ने लिखा है कि बेहद ग्लैमरस। इसी तरह से दूसरे यूजर्स ने भी हॉट और हार्ट और इमोजीज जो है शेयर किया है और इसी के साथ ही जमकर नेहा की तारीफ की गई है। बताते चलें कि फोटोशूट कुछ समय पहले का है, जहां उनकी बहन एक्ट्रेस आयशा शर्मा भी इस फोटोशूट के दौरान वहां पर मौजूद रही और इस वीडियो से पहले आयशा के साथ अपनी फोटो साझा कर चुकी हैं नेहा।
और Naagin fame TV actress Anita Hassanandani family के साथ मालदीव वेकेशंस पर निकल चुकी हैं और अनीता ने मालदीव से कुछ फोटोज भी शेयर की। आपको बता दें कि अनीता बेहद मस्ती करती हुई नजर आ रही हैं और साथ ही अनीता उनके पति रोहित रेड्डी और बेटा आरव और अनीता की मां आइलैंड के सुहाने मौसम का लुत्फ उठाते नजर आए। अनीता के बेटे का ये एक पहला आइलैंड ट्रिप है जिसे नन्हा सा आरव खूब एंजॉय करता नजर आ रहा है। साथ ही आपको बता दें कि अनीता ने ट्रिप पर खुद के लिए भी काफी समय निकाला है। उन्होंने अपने सोलो पिक्चर्स को भी साझा किया। साथ ही इनमें एक्ट्रेस का लाइट मेकअप भी देखा जा सकता है। अपनी सोलो फोटोज में अनीता पिंक और पर्पल और ब्लू बलून स्किल्स के साथ आउटफिट पहने नजर आ रही हैं और अनीता ने अपने लाइट मेकअप को फ्लॉन्ट भी किया है और आउटफिट से मैच करके रखा है। आंखों पर अनीता ने पिंक कलर का ही ब्लशर लगाया है और इसी के साथ ही पिंक हाईलाइट उन पर काफी जच रहा है। इस सेल्फी के साथ ही अनीता लिखती हैं, सेल्फिज्म इन मालदीविज्म। इनकी इस तस्वीर पर कई सेलिब्रिटीज और उनके फैंस ने अनीता की बेहद तारीफ की। साथ ही आपको बता दें, कुछ लोगों ने उन्हें स्टनिंग भी बताया है, तो कुछ फैंस ने इमोजी शेयर कर अनीता की तारीफ की।